भारत के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह IFFI की ज्यूरी के प्रमुख और Israeli film maker Nadav Lapid ने फिल्म The Kashmir Files की जमकर आलोचना की है। उन्होंने कहा है कि ये propaganda और अश्लील मूवी है। लैपिड ने कहा है कि ज्यूरी ये देखकर डिस्टर्ब और हैरान थी कि ऐसी फिल्म को इस समारोह में दिखाया गया। The Kashmir Files को इंडियन पैनोरमा सेक्शन के लिए चुना गया था और 22 नवंबर को इसे फिल्म फेस्टिवल में दिखाया गया था। लैपिड ने कहा, The Kashmir Files फिल्म देखकर हम सभी डिस्टर्ब और हैरान थे। ये हमें एक propaganda अश्लील फिल्म की तरह लगा जो इतने प्रतिष्ठित फिल्म समारोह के लिए उचित नहीं है। मैं आप लोगों के साथ इस असंतोष को खुले तौर पर साझा कर सकता हूं क्योंकि इस समारोह की आत्मा ही यही है कि हम यहाँ आलोचनाओं को स्वीकार करते हैं और उस पर चर्चा करते हैं। खास बात यह है कि Nadav Lapid ने जब ये टिप्पणी की तो उस समय सूचना एवं प्रसारण मंत्री Anurag Thakur समेत सरकार के बड़े मंत्री वहां मौजूद थे। लैपिड ने आगे कहा, कार्यक्रम की सिनेमाई समृद्धि, इसकी विविधता और इसकी जटिलता के लिए मैं समारोह के प्रमुख और प्रोग्रामिंग के निदेशक को धन्यवाद देना चाहता हूं। हमने डेब्यू कंपटीशन में सात फिल्में देखी और अंतर्राष्ट्रीय कंपटीशन में पंद्रह फिल्में देखी। इसमें से चौदह फिल्मों में सिनेमाई विशेषताएं थी। पंद्रहवीं फिल्म The Kashmir Files से हम सभी परेशान और हैरान थे। मालूम हो कि The Kashmir Files का निर्देशन Vivek Agnihotri ने किया और अनुपम खेर ने इसमें प्रमुख भूमिका निभाई है। ये फिल्म नब्बे के दशक में Kashmiri pandits पर हुए हमलों की सच्ची कहानी बताने का दावा करती है। हालांकि अपने रिलीज से ही ये फिल्म विवादों में रही है। भारतीय पैनोरमा IFFI का एक महत्वपूर्ण भाग होता है। इसके तहत भारतीय फिल्मों के प्रचार प्रसार के लिए ऐसी फिल्में दिखाई जाती हैं जो सिनेमाई स्तर पर उत्कृष्ट दर्जे की होती हैं। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय इस कार्यक्रम का आयोजन करता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी धीरज ने। मैंने हारिका यादव। देखते रहिए Lallantop Cinema.